नमस्कार दोस्तो ब्यूटी टिप्स नमरता चैनल पर स्वागत है तो दोस्तो अगर आप भी परेसान है अपने अंचाहे बालों से सरीर में कहीं पर भी आपके अंचाहे बाल है और आप उन बालों से छुटकारा पाना चाहते हैं तो इस नुस्के का करिए इस्तेमाल तो नारील नारील का थेशृट का को यहां बड़िया और नारील का थेज़ा नालना के अइसलेतं अगर नीबू का रस, तो मैंने यहां पर एक चमश भर करके नीबू का रस ले लिया है और जो नीबू का रस होता है एक तो आपकी इस्किन को ब्राइट करेगा यानि कि जहां कहीं भी हमारे हाथ में, पैर में, अंडारामस में, चैरे पर कई पर भी अंचाहे बाल है तो उस जगे को ये क्या करेगा अंचाहे बालों की जड़ों को कमजोर बनाएगा क्योंकि नीवू के साथ में हम और चीजों को एड़ कर रही है अब इसमें हम डालेंगे नमक तो यहाँ पर मैंने आधा टी स्पून नमक डाल दिया है नमक क्या करता है बालों की जड़ों को कमजोर बनाता है और बालों को अंचाहे बालों को जड़ों से निकालता है और दुबारा से बालों की रीग्रोथ ही खतम कर दीता है अगली जो चीज है यह मैंने लिया है बैनेगर तो एक चमच आपको लेना है बैनेगर यानि की सफे सिरका यह जो सफे सिरका होता है बैनेगर होता है इसको आप चावमीन बगएरा में इस्तेमाल करते हो और इसको बहुत सारी चीजों में जैसे की पास्ता बगएरा में अचा तो सारी चीजों को डाल करके यहां पर मैंने कर दिया है से मिक्स तो अभी यह क्या आप देख सकते हैं थोड़ा सा डालेंगे पानी यहां पर आप देख सकते हैं मैं बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालूंगी क्योंकि बहुत ज़्यदा पेश्ट हमें पतला नहीं करना है अगर आपको ऐसा लगता है आपका पेश्ट पतला हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा आटा और मिला लेना तो यह ठिक हो जाएगा ठीक है तो आपको क्या करना है इस तरीके से एक चमल पानी डाल करके इसको अच्छे से मिक्स करना है अब आप देख सकते हैं यह हमारा अंचाहे बालों को खतम करने का यानि के अंचाहे बालों से शुटकारा दिलाने का यह घरेली उसका आपका बन करके तैयार हो चुका है तो इसको आपको बहुत ज़् करने के आप अपने अंचाहे बालों को खटाना चाहते हैं तो इसका इस्तेमाल कर लीजिए इससे आपके बाल भी हटेंगे और आपकी जो तुचा है वो भी आपकी ग्लोइंग होगी यानि की तुचा आपकी खुबसूरत घोरी हो जाएगी काला पन खतम हो जाएगा inflow दीजिए यानि वीस से 30 के लिए इसको आपको छोड़ना है तो जब आप अन्चाहे बाल के ज़ड़ से निकलेंगे और री ग्रोंध ही खतम हो जाएगी अंचाहे बालों की नहीं नहीं तो आपको क्या करना है 20-30 मिन जब हो जाएं तो जब यह सूख जाए अभी मैं 30 मुन बेने नहीं नहीं रखा है तो गीला है तो इस लिए जब आपको 20-30 मिन हो जाएं तब आप इसको इस तरीक से बालों के अपोज्य और जो आटा है वो तो चिपखी veure जाता है यह बाति बनके निकले का आटा बिना किसी दर्द के आपके अंचाह बालों से आपको छुटकारा मिल जाएगा तो यह देखिये मेरे हाथों को कितना क्लीन हो चुका है जब मैंने पेश लगा है तो उसमें आद देखिए और अब यह कितना क्लीन हो चुका है इस आपके जो तुचा पर जो धूर्मिटी पर वालों, या आपके चैरे पर वालों, Cohen कहीं के भी, आप अपने अंचाहे बालों से छुट्कारा पा सकते है, इस बाती यानि जो आटे की बाती निकलेगी, इसी बाती में आपके अंचाहे बाल निकल जाएंगे चलिए हफते में दो से तीन बार इस्तेमाल करिए और आप देखना आपके अंचाहे बालों से आपको फुटकारा मिल जाएगा वीडियो पसंद आए लाइक करें शेयर करें